आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू के पराठे की एकदम नई और डिफरेंट रेसिपी खाकर इसको आपको मज़ा ही आ जाएगा शुरू आत में जब कोई पराठा बनाने की कोशिश करता है तो इसे कई बार आलू आते से बाहर आ जाते हैं और पराठा फट जाता है इसे मैं इन्हें दोबारा ट्राई करनी पड़ती है तो आज मैं आपको आलू का पराठा बनाने की सबसे आसान वी दिवता रही हूँ इस से जानने के बाद आप मिंटों में आलू का पराठा बना कर त्यार कर पाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी के लिए मैं ले रही हूं दो उबले हुए आलू मीडियम साइज के इसको बड़े बड़े पीस में कट करके हम एक मिक्सी के जार में डाल देंगे अलू के पराठे के यह यह रेसिपी आपको पसाद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर और सबस्क्राइब करना नहीं बूलेगा अब इसमें ढाल देंगे दो हरी मेर्च मोटी मोटे कट करके और तिन से चार लहसन की कल और हाफ कप पानी अब आलू को मैंने पेश्ट की तरह गाढ़ा पीस लिया है आप देख पा रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी गोर से देख लीजे इसे मैंने हाफ कप पानी डालकर के पीस लिया है बीज में बिल्कुल भी जरूरत पेश नहीं आई इसमें एक्स्ट्रा पानी डा सकते हैं उसे बहुत इसमें अच्छा टेश्ट आएगा अब इसमें डालेंगे एक कटोरी मेदा मेदे को अच्छी तरह से चान लीजेए तो पहले मैं आधा डालूंगी एच्छे से मीक्स करूंगी मेदे की जगह पर आप गेहु काटा ले सकते हैं या आदा गेहु काटा और आदा मेदा भी ले सकते हैं दोनों मिला करके मेदा मैं इसलिए ले रही हूं कि इसमें बिल्कुल रेश्टोरेंट की तरह से बनकर त्यार होंगे इसके बाद इसमें कुछ हम मसाले मिलाएंगे हाफ टीस्पून नमक आप अपने के हिसाब से डालेगा सेंदा नमक 1-2 पिंच करें के त्यार होड़ stuck맞 對 अजवाइन करीब चोथाई कि या वैकमिक नव अपने क्रेश करके डालेगे और प्रि इसमें हम टालेंगे हाफ टीस्पून गुना जीरा पावडर और हाफ टीस्पून काली मिर्च का पावडर हलका समिक्स करेंगे और इसके बाद बाकी का बचा हुआ मेदा भी इसमें हम डाल देंगे और इसे आप खुब अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे तो अब चम्मच को हटा लीजिए और हातों से इसे खुब अच्छी तरह से मिक्स करते हुए चिपचिपा आटा गून लीजे, इसका आटा जो है बहुत ज्यादा टाइट नी होना चाहिए, बहुत ज्यादा लूज नहीं, एक चिपचिपा, इस्टी की डो जो लगाते हैं, अम चेश्ट उसी तरह से होना चाहिए, बारिश के मौसम में और सर्दियों में आलू के पराइट निकालेंगे, पर पहले हम थोड़ा सा मेदा डश्ट करेंगे, अब आटे को दोबारा से मसल मसल के अच्छा चिकना कर लेंगे, जब यह अच्छी तरह से चिकना हो जाएगा, तो इसे हम दो भागों में चाकू से डिवाइट कर लेंगे, अब एक पीस उठा करके अब पेटे पर दोबारा से ठोड़ा सा मेदा डश्ट कीजिए, और एक लोई लेकर, इसकी हल कीसी मोटी और बड़ी गोल रोटी बेल करके त्यार कर लेंगे, रोटी बना लेने के बाद, इसके उपर एक टी स्पून तेल डाल करके, पूरी रोटी पर अच्छी तरह से फे करेंगे एक सिरह से रोटी को उठाकर वी चबन अग Herrnatures通 कर दिया है il अभ जो यह दोनों में तब़ों कीजिए और शिरे को उठाकर अपर फॉल्ड कर दीजिए चोक और आइद बन कर कर त्यार ओगया अबρεί दूसरी लोई के भी इसी तरह से हम कर लेंगे और यह आयत मैंने बना लिए अब थोड़ा सा मेदा पटे पर डस्ट कीजिए और इसे हम चोकोर पराठे की तरह बेलकर तयार कर लेंगे यह पराठे अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च को इसकीप भी कर सकते हैं और इस तरह से थोड़े से हलके मोटे और चोकोर पराठे बेलकर तयार कर लीजे दूसरा भी इसी तरह से तयार कर लीजे अब हम गेज पर एक नौन इस्टिक तवा रखेंगे और इसे गरम करेंगे तवे पर हम थोड़ा सा तेल डाल करके चम्मस से फेला लेंगे और इसे गरम करेंगे जैसे ही तेल गरम होगा इसके उपर पराठा डालेंगे और इसे एक साइट से दो से तीन मिनिट के लिए सिखने देंगे जब यह एक साइट से हलका सा सीख जाएगा तो फिर इस पेचुला से इसे पलट देंगे और पलट करके दूसरी साइट से भी इसी तरह से एक दो मिनिट के लिए सेक लीजे आज को दीमा कर दीजे और हलका सा इस पेचुला से इस तरह से हम प्रेज करते हुए से अलट पलट करके सेकेंगे पराठे को जब इस पेचुला से इसे प्रेज करके सेकेंगे तो आप देखेंगे यह हलका-लका फूलने लगा है यह देखिए अब इसके उपर हम एक चम्मच तेल डालेंगे और इसे पलट करके एक साइट से फ्राई कर लेंगे जब यह एक साइट से फ्राई हो जाएगा ना तो हम इसके दूसरी साइट भी तेल डालेंगे और इसे दू अठा बनाने में मुश्किल से 3-4 मिनिट का टाइम लगेगा और यह देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आ गया बढ़िया से सीख गया है तेसे हमें प्लेट में निकालेंगे और आपको बताती हूं यह देखिए कितनी अच्छी इसकी परत खुली हुई है अंदर से बिलकु अच्छी बन कर तेयार हुई है यह पराठे अंदर से सोफ्ट और नरम बनते हैं और उपर से क्रिस्पी बनते हैं खाने में बहुत ला जवाब लगते हैं मेरे केने से आप इन पराठों के एक बाज जरूर ट्राइ कीजेगा बहुत ही टेश्टी लगते हैं आप इने सफर में ले जा सकते हैं लंच बाक्स या इसकूल के टिफिन में भी बच्छों को दे सकते हैं तक वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रियों